हेलो दोस्तों नमस्कार आज मैं आपके सामने यूरोप कॉंटिनेंट का पार्ट 7 लेकर के आई हूँ उमीद है आप लोगों ने मेरा पार्ट 1 से लेके पार्ट 6 तक यूरोप कॉंटिनेंट का देख लिया होगा और इसे जादर जादर लाइक और सब्सक्राइब करिए चलि की बाल्टिक सी में गिर जाती है दोस्तों एटलेस निकालना बिल्कुल भी ना भूले मैं हमेशा हर अपने हर वीडियो में बताते हूं कि एटलेस तो जरूर अपने साथ में रखें और उसी के साथ पढ़ते जाएं और समझते जाएं नेक्स्ट आपका एल्प्स माउंटे है जो रशिया में है यहां से एक नहर निकलती है और वो वाइट सी में जाकर मिलती है इस नहर का नाम है वाइट सी कैनाल नेक्स्ट आपका फिनलैंड है कंट्री जो हजारों जीलों के देश के नाम से जाना जाता है यह नोट करके एक पॉइंट लिखा हुआ है जरा साथ समझ लीजिए का मेरे साथ साथ में यह जो Northern Ireland है Scotland है England है और Wales है यह चार कंट्री मिला करके आपका UK बनता है मैं फिर से एक बार बहुना चाहूंगी Northern Ireland, Scotland, England और Wales मिला के आपका बनता है UK बाकी जो आपका Great Britain है वो आप इसमें कंट्री में से Northern Ireland को निकाल दीजे और खाली Scotland, England वेल्स को मिला करके आपका ग्रेट बिटेन बन जाएगा चलिए आगे बढ़ते हैं कोस्ट ओल्ड मौंटेन्स कोस्ट ओल्ड मौंटेन्स से यहां से थेमस नदी निकलती है उत्री सागर में गिर जाती है इस नदी के किनारे लंदन अवस्थित है नेक्स्ट आपका बर्मिन नॉटिंग घाम है यहां पर कोईला बहुत मिलता है जिसकी वजह से यहां पर इंडुस्ट्रिल डवलप्मेंट बहुत हद तक हो गया है नेक्स्ट आपका नॉटिंग घाम है जो किन ग्लैंड में है यह फेमस किन किन चीज़ों के लिए है नंबर वन पर है टुबैको टू वन लार petव है मेडिसिंस, थ्री पर है सिगार, फ्री पर है सिगरेंट और फाइफ पर रेडिमेड गार्मेंट फिर आते हैं ग्लासकलो और लंडन जो है वह फेमस है शिपिंग मेनुफैक्टरिंग के लिए नेक्स्ट आपका Sheffield है जो famous है cutlery industry के लिए नेक्स्ट आपका Dundi है Liverpool है Manchester है जो की famous है cotton textiles के लिए नेक्स्ट पैरिस है जहां से एक train चलती है जो की Istanbul तक जाती है और इस train का नाम है oriental train दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो को समाप्त करती हूँ उमीद है यह आपको बहुत अच्छे सा पसंद आया होगा इसे like and subscribe करिए और अपने दोस्तों के शार्च शेर करिए Thank you